Hello student, welcome to this video class twelfth biology के एक और नए video में आप सबका स्वागत है। इस video में हम जल द्वारा परागण यानी pollination by water, Hydrophilly जिसे हम बोल सकते हैं, इसको हम पूरा discuss करने वाले हैं। इसके antargat हम वैलिसनेरिया में जल परागण देखेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट topic है। पाँच नंबर का आपका प्रश्न बनता है, वैलिसनेरिया में जल द्वारा परागण किस प्रकार से होता है समझाइए। तो इसको हम discuss करेंगे डायग्राम के साथ और बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो जल द्वारा परागण क्या होता है, देखिए इससे पहले हमने agent of pollination आपका जो topic है इसको शुरू किया था, जिसमें हमने वायु परागण को पूरा discuss कर लिया था। आज हमें जल द्वारा परागण किस प्रकार से होता है वो देखना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पूरा नोट्स इस प्रकार से आपको मिल जाएगा, चैनल के Playlist पे मिल जाएगा। और यदि आप खुद बनाना चाहते हैं तो खुद बना लीजिए video से, या फिर आप इसको पीडीएफ नोट परचेस कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिया गया नंबर है, उस पर आप कॉन्टैक्ट करेंगे, आपको नोट दे दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पुष्पी पादपों में पानी द्वारा होने वाला परागण जो होता है, पानी द्वारा जो पॉलिनेशन होता है उसे हम बोलते हैं जल परागण या Hydrophilly भी बोल सकते हैं, ठीक है। पानी द्वारा परागण काफ़ी दुर्लभ है, मतलब ये बहुत ही रेयर है, कुछ ही जो प्लांट की वंश है उनमें पाया जाता है। देखिए, यह लगभग पुष्पी पादपों की तीस वंशों तक ही सीमित है, मतलब तीस वंशों में ही आपका जल परागण होता है, वह भी अधिकतर एक बीजपत्री पौधों में। तीस वंश है उनमें भी एक बीजपत्री जो पौधे होते हैं उनमें अधिकतर होता है जल द्वारा परागण, ठीक है। अब इसके साथ ही आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, अर्थात जल परागित पुष्पों के परागण जल के माध्यम, यहाँ पर देख सकते हैं, जल जल परागित पुष्पों के परागकण जल के माध्यम से दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र यानी स्टिग्मा पर पहुंचते हैं। इस प्रक्रिया को ही जल परागण या water pollination कहा जाता है, ठीक है। हाइड्रोफोली Hydrophilly भी इसे बोल सकते हैं। अब देखिए, अब इसमें देखिए जल द्वारा परागित पुष्पों की कुछ विशेषताएं होती हैं जिनको आप देख सकते हैं यहाँ पर। जल द्वारा परागित पुष्पों की विशेषता पहले देखिए, जल परागित पुष्प वायु द्वारा परागित पुष्पों को ही पुष्पों की ही भांति ही छोटे होते हैं, रंगहीन होते हैं, गंधहीन व मकरंद रहित होते हैं। छोटे होते हैं, रंगहीन इसलिए होते हैं क्योंकि यहाँ पर किसी भी मधुमक्खी या किसी भी पक्षी को अट्रैक्ट नहीं करना होता है कि वो इसके पास आए पुष्प के। और गंधहीन भी होते हैं, पुष्प जब सुगंधित नहीं होंगे तो कोई भी जो एनिमल है उनके पास नहीं आएगा। तो इनमें एनिमल को पास लाने की ज़रूरत भी नहीं होती है क्योंकि इनमें जल के द्वारा परागण होना है, ठीक है। मकरंद भी नहीं होता है इनमें, नेक्टर भी नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए दूसरी विशेषता में देख सकते हैं, इन पुष्पों के परागकण हल्के होते हैं जिससे पानी की सतह पर तैर सकें, ठीक है। हल्के होते हैं जिससे आसानी से पानी की सतह पर तैर सकें। इसके साथ ही इनके चारों ओर मोम जैसे पदार्थ की एक परत होती है जो इन्हें पानी में सड़ने से बचाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से इनकी विशेषताएं होती हैं, आप इनको याद रखिएगा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए जल परागित पादपों के कुछ उदाहरण हैं। देखिए एनसीईआरटी में जल द्वारा जिसमें जिनमें परागण होता है वो उदाहरण दिए गए हैं। जो फ्रेश वाटर जो प्लांट है जिनमें देख सकते हैं, फ्रेश वाटर जो होते हैं, जो समुद्री वाटर के होते हैं वो होते हैं जोस्टेरा, जो फ्रेश वाटर यानी नदियों के पानी में होते हैं, जैसे कि वैलिसनेरिया है, हाइड्रिला। और जोस्टेरा जो होते हैं समुद्री जलीय घास होता है, ये मेराइन वाटर है, मतलब समुद्री पानी में ये उगता है।
अब देखिए वैलिसनेरिया में जल द्वारा परागण होता है, किस प्रकार से होता है इसको हम देख लेते हैं, क्योंकि ncert में आपको वैलिसनेरिया में परागण ही आपको मेनली पढ़ना है। तो देखिए वैलिसनेरिया में परागण किस प्रकार से होता है देख सकते हैं आप यहाँ पर। पहले मैं आपको इसका डायग्राम समझाऊंगा, उसके द्वारा समझाऊंगा, फिर आप लिखा हुआ पढ़ लेना, ठीक है। देखिए देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने डायग्राम बनाया हुआ है और ये वाटर के अंदर है, ठीक है। आप देख सकते हैं वैलिसनेरिया में मेल प्लांट जो है नर पादप है जो, और मादा पादप जो है फीमेल प्लांट, दोनों ही अलग अलग होते हैं और इनके फ्लावर अलग अलग बनते हैं। मतलब ये अलग प्लांट में बनेंगे, ये मेल प्लांट होगा उसमें नर जो है नर पुष्प बनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नर पुष्पक्रम है, यहाँ पर ये नर पुष्प लगे हुए हैं पानी के अंदर ही, ठीक है। आप देख सकते हैं पूरा वाटर भरा हुआ है। और जो फीमेल प्लांट है इसमें क्या होता है कि इसका जो पुष्प है वो यहाँ से बहुत ही लंबे वृंत के द्वारा ऊपर मतलब पानी की सतह पर पहुँच जाता है, ठीक है। और पानी की सतह पर पहुँच जाता है। तो देख सकते हैं ये जो फीमेल फ्लावर है यहाँ पर पानी की सतह पर पहुँच चुका है मादा पुष्प, ठीक है। और जो यहाँ पर मेल प्लांट है, मेल प्लांट में जो नर पुष्पक्रम होता है यहाँ से पुष्प अलग हो जाता है, ये अलग हो जाते हैं और ऊपर मतलब ऊपर जाते हैं, फिर जो ऊपर जाके तैरने लगते हैं। अब देख सकते हैं यहाँ पर ये तैर रहे हैं और तैरते तैरते मतलब ये परिपक्व जब हो जाएंगे तो जो फीमेल जो फ्लावर है यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर स्टिग्मा होगा इसका, तो इस पर जैसे इसके कांटेक्ट में आएंगे तो यहाँ पर वाटर पॉलिनेशन, यहाँ पर पॉलिनेशन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से होता है जल परागण वैलिसनेरिया में। यहाँ पर पहले जो मेल प्लांट है उसमें से नर पुष्पक्रम से पुष्प निकलेंगे और ऊपर इस प्रकार से चले जाएंगे और तैरने लगेंगे वाटर के सतह पर, पानी की सतह पर तैरने लगेंगे। और जैसे ही फीमेल प्लांट, जो फीमेल प्लांट का फीमेल फ्लावर उन्हें मिलेगा तो उस पर कॉन्टैक्ट में आ जाएंगे और वहाँ पर अपने परागकण छोड़ देंगे। इस प्रकार से यहाँ पर पॉलिनेशन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से होता है, इसको आप लिख लिख इस प्रकार से सकते हैं। देखिए वैलिसनेरिया में जल द्वारा परागण, वैलिसनेरिया में नर तथा मादा पुष्प अलग अलग होते हैं, नर तथा मादा पौधे अलग अलग होते हैं, तो पुष्प भी अलग अलग होंगे। जब ये नर पुष्प परिपक्व हो जाते हैं तो वे पौधे से निकलकर पानी की सतह पर पहुंच जाते हैं और तैरने लगते हैं। चूँकि मादा पुष्प का वृंत भी लंबाई में वृद्धि करके जल की सतह पर पहुंच जाता है, ठीक है। नर पुष्प जैसे ही मादा पुष्प के संपर्क में आता है, परागकोशों से परागकण निकलकर वर्तिकाग्र से चिपक जाते हैं और इस प्रकार जल परागण संपन्न होता है, ठीक है। इस प्रकार से संपन्न हो जाता है। परागण के पश्चात मादा पुष्पों के वृंत कुंडलित होकर फिर पानी में चले जाते हैं, जहां बीज व फलों का निर्माण होता है। जैसे ही परागण संपन्न होगा, फिर से ये देखिए, जैसे ही परागण संपन्न होगा तो ये कुंडलित हो जाए इस प्रकार से, ऐसे ऐसे होकर नीचे आ जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ पर बीज का निर्माण होगा और इस प्रकार से आपका पूरा प्रोसेस होता है। अब देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका दिया गया है ncert में, जिसे आपको याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। हालांकि सभी जलीय पौधे जल परागण नहीं करते। अभी हमने देखा कि वैलिसनेरिया है, ये जलीय पौधा है, इसमें जल परागण होता है, लेकिन सभी जलीय पौधे जल परागण करें ऐसा संभव नहीं है, मतलब ऐसा नहीं होता है। जैसे वाटर हाइसिंथ होता है जो हमने देखा था, वाटर हाइसिंथ जो बंगाल का आतंक जिसे हम बोलते थे, चैप्टर नंबर फर्स्ट में मैंने पढ़ाया हुआ है। तो ये वाटर हाइसिंथ और वाटर लिली पानी की सतह पर पैदा होते हैं और इनका परागण कीटों एवं वायु द्वारा होता है, ठीक है। तो इसमें जल के द्वारा नहीं होता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जलीय पौधा है तो जल के द्वारा ही परागण होगा, ठीक है। तो ये एक्सेप्शन है, आप याद रखना। तो इस प्रकार से आप आज का हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट video में जल्दी मिलते हैं। Thanks for watching. और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, जो लोग नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और Playlist को आप विजिट कीजिएगा, वहाँ पर सभी चैप्टर इस प्रकार से आपको मिलते रहेंगे। Thanks for watching.